नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 23 जून 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन सी न्यूज देखेंगे? तो Uddhav Thackeray fights to keep control over Shiv Sena, ये जो मुंबई की पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी, महाराष्ट्र की पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी चल रही है, इसके बारे में बात करेंगे। इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी का स्कोप कितना है, लगभग ढाई ट्रिलियन डॉलर का, इसके बारे में बात करेंगे। ऑस्ट्रेलिया ने बोला है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे चाइना ने जो इंडिया के साथ किया वो बिल्कुल गलत किया, इसके बारे में बात करेंगे। Modiji In G7 की समिट अटेंड करेंगे जर्मनी में, इसके बारे में बात करेंगे। मणिपुर में जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, जहां पे सांगाई डियर्स मिलते हैं, उसके पास एक हेरिटेज साइट को लेके जाया जा रहा है, ये पूरी की पूरी मुद्दा क्या है इसको देखेंगे। इंडिया की जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 में बढ़ी है, इसके बारे में बात करेंगे। पाकिस्तान को 6 बिलियन डॉलर की जो डील थी, जो एड थी आईएमएफ से, वो फिर से मिल जाएगी। अभी तक 3 बिलियन डॉलर ही आए थे, 3 बिलियन डॉलर और आएंगे, इसके बारे में बात करेंगे। और अर्थक्वेक ने अफगानिस्तान में 1000 लोगों को मार दिया, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूं, ऑलरेडी चैनल पे लाइव है, आप उसे देख सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ता हूं, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन मिल जाएगी। हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। क्विबल क्या होता है? Word of the day. Quibble है मतलब स्लाइट ऑब्जेक्शन और criticism about a trivial matter, argue raise objection about a trivial matter, मतलब छोटी मोटी बातों पे बहस करना, जिसके ऊपर बहस अवॉइड की जा सकती है, जिससे कोई बहुत पोटेंशियल बड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला है, उसके ऊपर क्विबल करना, पीछे पड़ना, लड़ते रहना कि नहीं ऐसा ही करो, जबकि कोई बहुत सिग्निफिकेंस नहीं उस चीज का, इसको आप बोलते हो क्विबल। चलिए पहली न्यूज, उद्धव ठाकरे। भाई लाइक का बटन नहीं दबाया तो जरूर दबा दो, that is specifically very very important. तो भाई महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे जी के अगेंस्ट एक बुगुल सा बजा दिया इनके सेकंड इन कमांड शिवसेना के अंदर जो सीनियर मिनिस्टर एकनाथ शिंदे जी ने। बेसिकली शिवसेना के ऊपर किसका कंट्रोल है उसके ऊपर यहाँ पे एक लड़ाई हो गई, उद्धव ठाकरे वर्सेस एकनाथ शिंदे यहाँ पे हो गया। और एक इमोशनल एड्रेस में फेसबुक पे ठाकरे साहब ने बोला, वैसे पर्सनली मैं बोलूं तो उद्धव ठाकरे जी बहुत ही अच्छे इंडिविजुअल हैं, पॉलिटिशियंस नॉर्मल कर इतने सॉफ्ट स्पोकन, इतने अच्छे दिल के नहीं होते। तो उद्धव ठाकरे साहब ने बोला कि ये रिजाइन कर देंगे एज अ चीफ मिनिस्टर और शिवसेना की टॉप पोजीशन को भी छोड़ देंगे अगर इनको ऐसा लगता है कि इनके जो टॉप पार्टी कैडर्स है वो इनके साथ नहीं है। और अभी के समय पे कुछ ऐसा ही हो रहा है। देखिए क्या हुआ है कि जो महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी थी, ये तीन पॉलिटिकल पार्टीज को मिलकर बनी थी, शिवसेना, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी और आपकी कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस। अभी क्या है कि ठाकरे साहब बोल रहे हैं कि कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी तो हमारे साथ खड़ी हुई है, लेकिन शिवसेना के जो फेलो एमएलएज हैं वो हमारे साथ ऐसा नजर नहीं आ रहे हैं। तो अगर शिवसेना के फेलो एमएलएज को मुझसे प्रॉब्लम है तो मेरे सामने बैठ के बात करने, मेरे से दूर क्यों है? तो इस प्रकार की बातें यहाँ पे उठी हैं। इस समय पे एकनाथ शिंदे साहब गुवाहाटी पहुंच चुके हैं एमएलएज के साथ, और वहां पे ओवरऑल कुछ बातचीत चल रही होगी, जो भी चल रही होगी उसके बारे में अभी ज्यादा जानकारी सामने आई नहीं है। देखा जाए तो 34 एमएलएज के द्वारा साइन किया गया लेटर, जो कि यहाँ पे एकनाथ शिंदे को सपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें से 4 इंडिपेंडेंट हैं। इनका यह बोलना है कि ये जो लेजिस्लेचर पार्टी शिवसेना में जो अजय चौधरी को पार्टी लीडर बनाया गया था ये गलत है। पार्टी लीडर यहाँ पे कौन है? एकनाथ शिंदे।
At the same point of time अगर आप देखो तो इस समय पे सुनील प्रभु, देखिए शिवसेना का चीफ विप बनाया गया है सुनील प्रभु को। विप का काम क्या होता है? पार्टी के मेंबर्स को कंट्रोल में रखना, ठीक है ना? तो सुनील प्रभु ने एक लेटर लिखा, किसको? एकनाथ शिंदे को, कि आप वापस आ जाइए, इस प्रकार से रेबल मत करिए, इस प्रकार से लड़ाई मत करिए। तो इसके रिस्पॉन्स में एकनाथ शिंदे ने क्या बोला कि हम सुनील प्रभु को शिवसेना का चीफ विप मानते ही नहीं है, हमारे हिसाब से शिवसेना का चीफ विप है मिस्टर गोगावले और मिस्टर शिंदे खुद लेजिस्लेचर पार्टी के लीडर है। तो बेसिकली ये जो पॉलिटिकल क्राइसिस इस समय पे महाराष्ट्र में हो रही है, वो शिवसेना के अंदर कौन लीडरशिप है, शिवसेना की पार्टी लीडरशिप किसके हाथ में, इसको लेके मोस्ट प्रॉब्ली होती हुई नजर आ रही। प्लस ये जो रेबल ग्रुप है जिसको एकनाथ शिंदे साहब लीड कर रहे हैं, इसने लेटर भेजा है गवर्नर को और deputy speaker of legislative assembly को भी। अच्छा, अब एग्जैक्टली यहाँ पे मिस्टर एकनाथ शिंदे चाहते क्या हैं? तो अभी तक ऐसा समझ में आ रहा है कि एकनाथ शिंदे जी का यह बोलना है कि 2019 का जब इलेक्शन लड़ा गया था तो बीजेपी के साथ अलायंस में लड़ा गया था, लेकिन बाद में सरकार जब महाविकास अघाड़ी की बनी तो कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के साथ बनी। अब इनका बोलना है कि भाई ये जो शिवसेना पॉलिटिकल पार्टी है, इसका जो मूल एजेंडा है वो हिंदुत्ववादी एजेंडा है, तो हिंदुत्ववादी एजेंडा के लिए शिवसेना को बीजेपी के साथ अलायंस बनाना चाहिए, ना कि कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के साथ। तो ये एक कह सकते हैं आइडियोलॉजिकल क्लैश आ गया है शिवसेना के मेंबर्स के अंदर। वहीं पे अगर आप बात करो तो जो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के कमलनाथ साहब हैं, इनका यह बोलना है कि हम एज अ पार्टी, हम एज अ कांग्रेस पार्टी और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी दोनों ही शिवसेना के उद्धव ठाकरे जी के पीछे खड़े हुए हैं। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, अगर ये चौंतीस एमएलए शिवसेना को छोड़ देते हैं तो उद्धव ठाकरे जी मॉरली भी और आप कह लीजिए सामने सामने नो ऑब्जेक्शन मोशन भी पास करा दिया जाए तो भी उस केस में चीफ मिनिस्टर वो नहीं रह पाएंगे, क्योंकि इस समय पे जो क्लेम है शिवसेना के अंदर लीडरशिप का, उसी को कंटेस्ट किया जा रहा है। प्लस यहाँ पे जो कांग्रेस के कमलनाथ साहब हैं वो बीजेपी के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि बीजेपी ने इस तरीके से एमएलए को तोड़ा है दूसरी स्टेट्स में, ये इंटरनल पॉलिटिकल स्क्वैबल्स भी यहाँ पे चल रहे हैं। महाराष्ट्र लेजिस्लेटिव असेंबली की बात की जाए तो जो विधानसभा है महाराष्ट्र की, इसको लोअर हाउस बोलते हैं, 288 मेंबर्स हैं। अभी के लिए यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस महाविकास अघाड़ी यहाँ पे बनी हुई, जिसमें शिवसेना के छप्पन एमएलए, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के तिरपन एमएलए, इंडियन नेशनल कांग्रेस के चवालीस एमएलए, बीवीए के आपके तीन एमएलए, समाजवादी पार्टी के दो, बीजेपी के दो, पीडब्ल्यूपीआई का एक और इंडिपेंडेंट आठ। बीजेपी के पास इस समय पे 106 हैं एमएलए। इनके साथ भी बहुत सारे आप कह लो मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस तो बीजेपी के पास 106 और बाकी अदर्स यहाँ पे आपको और भी नजर आ रहे हैं। तो कुल मिला के अगर ओवरऑल देखा जाए, अगर नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस को ताकत माना, बीजेपी के पास 106 एमएलए, टोटल 113 है एनडीए के पास और ओवरऑल सीटें कितनी है 288। अगर बीजेपी को ताकत में आना तो 145 एमएलए का सपोर्ट चाहिए, ऑलरेडी 113 का इनके पास है, तो मतलब 32 एमएलए का सपोर्ट और चाहिए यहाँ पे।
और अगर ये चौंतीस रेबल एमएलए बीजेपी को सपोर्ट दे देते हैं तो प्रेसिडेंट सरकार गिर जाएगी और बीजेपी लेड सरकार आ सकती है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि शिवसेना पॉलिटिकल पार्टी के अंदर ये जो आप कह लो डिसेंशन चल रहा है, इसको कैसे रिजॉल्व किया जाएगा, इसकी अभी के लिए कोशिश की जा रही है। तो बड़ी पॉलिटिकल क्राइसिस इस समय पे महाराष्ट्र में है। जीएस पेपर टू स्टेट लेजिस्लेचर के रिस्पेक्ट में न्यूज काम आ सकती है, कोalition पॉलिटिक्स के रिस्पेक्ट में न्यूज आपको काम आ सकती है। फिर अफगानिस्तान के अर्थक्वेक के रिस्पेक्ट में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, वो सुबह आपको मिल जाएगी। मैं आपको फिर से बता दूं, ओवरऑल जो लोकेशन इस पर्टिकुलर अर्थक्वेक की वो यहां कहीं पे है। ओके, जो सिटी है खोस्त नाम की अफगानिस्तान की, उसके 28 मील साउथ वेस्ट में, बिल्कुल पाकिस्तान बॉर्डर के पास। जिस पेपर टू डिजास्टर्स के रिस्पेक्ट में न्यूज काम की थी, सुबह डिस्कस कर चुका हूं। फिर तीसरी न्यूज ये कि पीएम मोदी जी ने यहां पे बोला है कि डिजिटल इकोनॉमी का स्कोप इंडिया के अंदर एक ट्रिलियन डॉलर का है, और अगर आप डिजिटल इकोनॉमी और इंफ्रास्ट्रक्चर को मिला दो तो टोटल पोटेंशियल इंडिया का है 2.5 ट्रिलियन डॉलर्स का। 2.5 ट्रिलियन डॉलर्स मतलब 1000 बिलियन डॉलर। ये मोदी जी ने कहां बोला? तो अभी ब्रिक्स बिजनेस फोरम की मीटिंग हो रही थी, वहां पे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जो हो रहा है इंडिया के अंदर, उसको लेके यहाँ पे मोदी जी ने भाषण दिया। फिर मोदी जी ने यहाँ पे बोला कि इंडिया के अंदर सत्तर हजार स्टार्टअप्स आ चुके हैं, जिसमें से हंड्रेड यूनिकॉर्न्स में कन्वर्ट हो चुके हैं। यूनिकॉर्न मतलब एक ऐसी कंपनी जिसकी मार्केट वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर से ज्यादा है। प्लस मोदी जी यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में, वो एक पांच पांच, वन पॉइंट फाइव ट्रिलियन डॉलर्स की है। इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी की जो वैल्यू है वो 2025 तक एक ट्रिलियन डॉलर्स पे पहुंच सकती है। ये सब बातें इंडियन इकोनॉमी के लिए मोदी जी बोल रहे हैं ब्रिक्स के समिट में। ठीक है भाई, ओवरऑल जो मोदी जी हैं वो ब्रिक्स समिट को वर्चुअली एड्रेस कर रहे हैं with other heads of government. ठीक है, थर्सडे को एक्चुअली में वर्चुअली एड्रेस करेंगे। इंडिया में ही है मोदी जी, ओवरऑल ऑनलाइन ही ये सारा भाषण मोदी जी ने यहाँ पे दिया है। न्यू इंडिया में बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, ब्लू इकोनॉमी में, स्पेस में, green hydrogen, clean energy, drones, geospatial data, ये बातें यहाँ पे बोली जा रही। फिर अगर आप देखिए तो इसी पर्टिकुलर समिट में जी जिनपिंग ने भी अपना भाषण दिया, और जी जिनपिंग का भाषण बहुत हद तक नाटो और एंटी यूएस नजर आया। देखिए यहाँ पे यूक्रेन क्राइसिस को लेकर जी जिनपिंग क्या बोल रहे हैं, the tragedy of the past tells us that hegemony, group politics and bloc confrontation bring no peace and security, they only lead to wars and conflict. The Ukraine crisis is another wake-up call for all the world. It reminds us that blind faith in so-called position of strength and attempts to expand military alliances and seeks one's own security at the expense of others will only land oneself in dilemma. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे जी जिनपिंग के द्वारा कि भाई ये जो यूएस हेजेमोनी दिखाता है, ताकत दिखाने की कोशिश करता है, ये कहीं पे आपको लेके नहीं जाएगी। यूक्रेन क्राइसिस एक वेकअप कॉल है, मिलिट्री अलायंसेस मत बनाओ, बेसिकली नाटो को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, और अपनी सिक्योरिटी के लिए दूसरी की सिक्योरिटी को मत खतरे में डालो। मतलब ये जो नाटो का जो ईस्टवर्ड एक्सपेंशन हो रहा है इसके अगेंस्ट बात कर रहे हैं जी जिनपिंग। फिर at the same point of time Xi Jinping क्या बोल रहे हैं कि sanctions are a boomerang and a double edged sword, मतलब कि ज्यादा सैंक्शंस लगाओगे तो ये आपके ऊपर बैकफायर कर जाएगा, एक डबल एज स्वॉर्ड है। आपको ऐसा लगता है कि आप सैंक्शन लगा के सामने वाली कंट्री को चुप करा लोगे, लेकिन आप चुप नहीं करा पाओगे, और एक्चुअली में ऐसा यहाँ पे हुआ है। देखिए अगर आप जी जिनपिंग के पर्सपेक्टिव से सोचो तो जी जिनपिंग को यहाँ पे अटैक करने में ज्यादा फायदा लगा।
जी जिनपिंग को यह लगा होगा कि देखो हमारे ऊपर सैंक्शन चलेंगे, हमारी इकोनॉमी को नुकसान होगा, लेकिन यूक्रेन का जितना लैंड इलाका रशिया कब्जाएगा उससे रशिया को फायदा भी बहुत होगा लॉन्ग टर्म में, और कुछ हद तक ये बात सही भी है। तो 23 जून को mister Xi Jinping BRICS leader की समिट को होस्ट करेंगे। बहुत सारे डायलॉग वगैरह यहाँ पे दिए जाने वाले हैं। At the same point of time Russian president Vladimir Putin का क्या स्टैंड है? इनका यह स्टैंड है कि भाई हम एक नेशनल मीर जो पेमेंट सिस्टम है मॉस्को का, इसको ब्रिक स्टेट में लाने की कोशिश करेंगे। ब्रिक्स स्टेट की एक इंटरनेशनल रिजर्व करेंसी बनाने की कोशिश की जा रही है। और at the same point of time जो रशिया का पेमेंट सिस्टम है MIR payment system, इसको प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है रशिया लाइक माइंडेड कंट्रीज के बीच में। अगर रशिया इस MIR payment system को इंप्लीमेंट करवा देता है तो वेस्टर्न सैंक्शंस के इफेक्ट के बिना जो भी कंट्रीज इस पेमेंट मैकेनिज्म के अंदर आती होंगी वो आराम से पेमेंट वगैरह कर लेंगी, उनको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो मीर है ये एक रशियन पेमेंट सिस्टम है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर के लिए। सेंट्रल बैंक ऑफ रशिया ने इसको 1 मई 2017 में अडॉप्ट किया था। इसको ऑपरेट किया जाता है Russian national card payment system के द्वारा। ये पूरी तरीके से सेंट्रल बैंक ऑफ रशिया के द्वारा ओन्ड है। ये जो मीर नाम का पेमेंट सिस्टम है ये क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करता है, लेकिन ओवरऑल ये पर्टिकुलर पेमेंट मैकेनिज्म के अंदर आप आ गए हो तो आप कोई भी बैंक हो, कोई भी एंटिटी हो, आप क्रेडिट कार्ड्स, डेबिट कार्ड्स वगैरह इशू कर सकते हो और इस पेमेंट के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर और इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल कर सकते हो पैसों के ट्रांसफर के लिए। इस मीर नाम के आइडिया को मिड टू थाउजेंड्स में वर्ल्ड बैंक के साथ बातचीत में सेंट्रल बैंक ऑफ रशिया ने प्रपोज किया था, लेकिन उसके बाद ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आ गई। फिर 2014 में इस क्रीमियन पेनिनसुला को लेकर रशिया के ऊपर सैंक्शंस लग गए, तो रशिया एक मेजर स्केल पे ग्लोबली इस मीर पेमेंट सिस्टम को इंप्लीमेंट नहीं करवा पाया। बट आज की डेट में जब पूरी दुनिया ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा रहे हैं, तब भी रशिया कोशिश कर रहा है कि लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ इस मीर पेमेंट सिस्टम में एनरोल किया जा सके ताकि ओवरऑल पेमेंट और ट्रेड में प्रॉब्लम ना आए। GS paper two regional groupings involving India interest में न्यूज काम आएगी। फिर भाई केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो कि मणिपुर में है, यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। एक्चुअली में हुआ क्या है कि मणिपुर में बीजेपी की सरकार है और बीजेपी की सरकार का बोलना है कि हम एक हेरिटेज पार्क लेके आएँगे केबुल लामजाओ नेशनल पार्क के बगल में। ये heritage park Keibul Lamjao national park से केवल 6 किलोमीटर दूर होगा। अब पहले ये जो हेरिटेज पार्क था वो थोड़ा दूर बन रहा था। हाँ, बीजेपी की सरकार का बोलना है कि केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो कि बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट में, इसके पास ही हेरिटेज पार्क आएगा लगभग 6 किलोमीटर दूर। जो मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हैं एन बीरेन साहब, इन्होंने बोला कि हमने 46 करोड़ रुपए इस हेरिटेज पार्क के कंस्ट्रक्शन के लिए साइड में रखे हैं। यहाँ पे ट्रेडिशनल थैच्ड हाउसेस बनाए जाएँगे, हेरिटेज पार्क की तरह काम करेगा। इंडियन नेशनल आर्मी का म्यूजियम भी यहाँ पे बनाया जाएगा। वो जगह जो इंडियन फ्लैग ऑफ इंडिपेंडेंस जहाँ पहली बार लगाया गया था वो जगह पास में ही है। तो ओवरऑल टूरिज्म को ये एक पुश देगा।
लेकिन जो लोग हैं वो नाराज़ हैं। जो सात ज्वाइंट युद्ध क्लब्स हैं आपके, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क के आसपास के, वो नाराज़ हैं। बहुत सारे वुमेन और इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट इस इलाके के विलेज के, वो यहाँ पे नाराज़ उनका क्या बोलना है कि अगर आप इस हेरिटेज पार्क को केबुल लामजाओ नेशनल पार्क के पास ले आते हो तो केएलएनपी की खुद की जो पहचान है वो चली जाएगी। अभी के लिए क्या है कि जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है वो किसके लिए जाना जाता है? तो सांगाई डियर के लिए जाना जाता है, इंडेंजर्ड ब्रो एंटेलिड डियर के लिए जाना जाता है। ये डियर इस समय पे इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। इसकी पॉपुलेशन अभी भी 300 से कम है, रेड बुक में ये आता है। अब ये जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, यहाँ पे फ्लोटिंग डिकम्पोज्ड प्लांट मटेरियल पाए जाते हैं, इसलिए फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी इसको बोला जाता है, फ्लोटिंग लेक बोला जाता है, फुमदी कहते हैं इसको। 1966 में इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया गया था, 1977 में नेशनल पार्क बना दिया गया था। अब अक्सर कर सुनने को मिलता है कि यहाँ पे जो डांसिंग डियर है आपका सांगाई, इसको अक्सर कर मारा जाता है, इसकी मीट को लोग खाते हैं। और ओवरऑल लोकटक लेक के अंदर आप सबकी एंट्री बैन कर नहीं सकते हो, क्योंकि यहाँ के जो ट्रेडिशनल फार्मर्स है वो जाके फिशिंग वगैरह करते हैं। तो एक लोकल इकोसिस्टम यहाँ पे सेटअप हो गया और उस लोकल इकोसिस्टम में भी केबुल लामजाओ नेशनल पार्क को प्रिजर्व करना मुश्किल हो गया है, इसके सांगाई डियर्स को बचाना मुश्किल हो गया। फिर भी जो आसपास के लोकल लोग हैं वो यहाँ के सांगाई डियर्स को प्रोटेक्ट करते हैं। अब इन लोकल लोगों का बोलना है कि अगर आप हेरिटेज पार्क यहाँ के पास ले आओगे तो इस पूरे इलाके का जो लोकल इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, फिर कुछ यूनिक नहीं बचेगा। जो लोग अब तक सिर्फ इस पर्टिकुलर लेक को देखने आते थे, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क को देखने आते थे, सांगाई डियर को देखने आते थे, अब वो ज्यादा आएँगे हेरिटेज पार्क की वजह से, लेकिन जो यूनिक इकोलॉजी थी, जो यूनिक सेटअप था इस जगह का, वो चला जाएगा। प्लस जो बाहर से लोग हेरिटेज साइड में आके सेटल होंगे वो उस हद तक लोकल इकोलॉजी को ऑनर करेंगे, प्रिजर्व करेंगे, इसके बारे में हम कंफर्म नहीं हो सकते। इसीलिए ओवरऑल अगर आप देखो तो ये जो proposed heritage park Keibul Lamjao national park के पास आ रहा है, इस स्टेप को यहाँ पे बहुत ओपनली क्रिटिसाइज किया जा रहा है। समझ गए? हर साल यहाँ पे संगाई फेस्टिवल हो गया तो लोकल लोग कह रहे हैं कि यार ये जो प्रपोज साइट पे लोग रहने आएँगे, क्या ये हमारे सांगाई फेस्टिवल को उतने ही मन से सेलिब्रेट करेंगे? तो इस प्रकार के कुछ इश्यूज उठ गए मणिपुर में। एक प्रकार का आप कह सकते हो कि बीजेपी की सरकार का डेवलपमेंटल प्लान है, लेकिन ये डेवलपमेंटल प्लान लोगों को, लोकल लोगों को पसंद नहीं आ रहा, क्योंकि लोकल लोगों के पास अगर एक हद से ज्यादा बाहर के लोगों को लाके स्टैब्लिश कर दोगे तो ऑटोमेटिकली उनको वहां पे कुछ इश्यूज होने लगते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। GS paper two government policies और इंटरवेंशन और बायोडाइवर्सिटी में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है जी सेवन समिट को जर्मनी में जाके अटेंड करेंगे मोदी जी। देखिए world's most developed economies G seven, इनका समिट है और इस समिट में ऑब्वियसली बात रशिया के ऊपर डिस्कशन होगा। जी सेवन में कंट्रीज कौन कौन सी आती हैं? तो Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK, US और ईयू। इंडिया को यहाँ पे इनवाइट किया गया as a special invitee. जून 26 और 27 को मीटिंग होगी जर्मनी में और मोदी जी वहां पे जाएँगे और नो डाउट मोदी जी और इंडिया के ऊपर वहां पे प्रेशर डाला जाएगा कि भाई आप ये रशिया यूक्रेन के मुद्दे को लेकर करते क्यों हो, आप रशिया से तेल क्यों खरीद रहे हो, रूपी रूबल मैकेनिज्म में क्यों ट्रेड कर रहे हो, अपने वीट के एक्सपोर्ट को क्यों बैन कर रखा है। इन सब बातों में इंडिया ने बाकी कंट्रीज को ज्यादा एंटरटेन किया नहीं है, बट फिर भी इंडिया के ऊपर प्रेशर यहाँ पे डाला जा रहा है। बट हमारे पॉलिटिशियंस बहुत सीजन्ड है, ओवरऑल इस प्रेशर पे बकल डाउन कोई करने वाला है नहीं। इंडिया ऑब्वियसली बात है अपने सेल्फ इंटरेस्ट को सबसे आगे रखे हैं।
यहाँ पे मोदी जी दो सेशंस में स्पीक करेंगे, जिसमें environment, energy, climate, food security, gender equality, health, democracy के ऊपर बातचीत होगी। ये 26 से 28 जून की जो विजिट है, इसको कंप्लीट करने के बाद मोदी जी वापस जाते वक्त एक छोटा सा स्टॉप लेंगे अबू धाबी में, जहाँ पे जो अभी जो लीडर थे यूएई के जो प्रेसिडेंट थे शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, इनकी मृत्यु हुई थी। तो इसके बाद जो नए रूलर आए हैं प्रेसिडेंट शेख मोहम्मद बिन जायद नहयान, इनको आके कंडोलेंस देंगे और कॉन्ग्रेचुलेशन भी देंगे। फिर इस जी सेवन मीटिंग में और भी कुछ कंट्रीज के लीडर आ रहे हैं, अर्जेंटीना के, इंडोनेशिया के, सेनेगल के, साउथ अफ्रीका के, इनके साथ भी मोदी जी बैठ के बातचीत करेंगे। मोदी जी और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो की एक बायलेटरल मीट यहाँ पे होनी है, वॉर के ऊपर यहाँ पे बातचीत होगी। मोदी और साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट साइरल रामाफोसा भी वर्चुअल समिट ऑफ ब्रिक्स को होस्ट करेंगे वर्चुअली, जिसको सॉरी इसको अटेंड करेंगे, जिसको वर्चुअली होस्ट कर रहे हैं चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग। इस पर्टिकुलर ब्रिक्स मीटिंग को लेके ही डाउट था पिछले साल से कि क्या मोदी जी इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, एलईसी में जो कुछ भी हुआ उसके बाद, लेकिन कहीं ना कहीं कर रहे हैं। ग्रुप ऑफ सेवन की बात की जाए तो एक international organisation, inter governmental organisation 1975 में बना था। Common interest like global economic governance, international security और एनर्जी पॉलिसी के ऊपर बातचीत करता है। सात कंट्रीज इसमें UK, Canada, France, Germany, Italy, Japan, US. और ओवरऑल देखा जाए तो जी सेवन और इंडिया दोनों ही जी ट्वेंटी के पार्ट है। इसका कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन, फिक्स्ड हेडक्वार्टर्स नहीं है और जो भी डिसीजंस यहाँ पे लिए जाते हैं वो नॉन बाइंडिंग होते हैं, किसी के ऊपर बाइंडिंग नहीं। जिस पे बटी इफेक्ट ऑफ पॉलिसीज और डेवलप्ड कंट्रीज ओवर इंडिया इंटरेस्ट में न्यूज काम आएगी। फिर अगली न्यूज है India reports financial year 2022 current account deficit of 1.2%। देखिए 2020-21 फाइनेंशियल ईयर की बात करोगे तो वहाँ पे जो करंट अकाउंट डेफिसिट थी वो सरप्लस में थी 0.9। अब आप करंट अकाउंट डेफिसिट, करंट के जो जितने भी खर्चे हो, जितने भी आपकी कमाई है, देखिए क्या है, करंट अकाउंट डेफिसिट के अंदर एक बड़ा कंपोनेंट होता है ट्रेड डेफिसिट। अब क्या है करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। देखिए हमारे बजट में, हमारे फाइनेंसेस में दो चीजें आती है, current account, capital account. Capital account जो नए एसेट्स को पैदा करे, करंट अकाउंट जो करंट के खर्चों को निकाले। समझ गए? करंट के खर्चे मतलब स्टाफ वगैरह की सैलरी, मतलब जो रनिंग खर्चे होते हैं सरकार के, उससे कोई नया एसेट नहीं बन रहा है। तो करंट अकाउंट डेफिसिट में जितना पैसा आपके पास आया तो वो करंट अकाउंट रिसिप्ट हो गया, जितना खर्चा आपका हुआ वो करंट अकाउंट एक्सपेंडिचर हो गया। अब नॉर्मल कर एक्सपेंडिचर हमेशा हमारे जितना पैसा आ रहा है, जो रिसिप्ट है उससे ज्यादा होता है। 2020-21 में क्या हुआ कि खर्चा हमारा कम हुआ तो हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में चला गया, कितना, 0.9%। लेकिन फिर से 2021-22 में हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट हो चुका है 1.2% ऑफ जीडीपी। उसकी एक वजह यह है कि जो हमारा ट्रेड डेफिसिट बहुत ज्यादा है, हमारा जो ट्रेड डेफिसिट था अगर आप देखो तो 2020-21 में ट्रेड डेफिसिट था 102.2 बिलियन डॉलर, 2021-22 में ट्रेड डेफिसिट हो चुका है 189.5 बिलियन डॉलर। हमने 400 बिलियन डॉलर से ज्यादा के एक्सपोर्ट किए, लेकिन इंपोर्ट उससे भी बहुत ज्यादा किए। तो ओवरऑल ट्रेड डेफिसिट इतना ज्यादा होगा कि वो करंट अकाउंट डेफिसिट को निगेटिव में लेके चला गया और अभी के लिए current account deficit 1.2% of GDP पहुँच चुका है।
अब इसके कुछ सब क्लासिफिकेशंस को देखें तो 2021-22 में जो नेट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई इंडिया के अंदर वो थी 38.6 बिलियन डॉलर, 2020-21 में 44 बिलियन डॉलर थी, तो रिसिप्ट यहाँ पे थोड़ा कम दिख रही है। जो नेट पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है अगर आप देखें तो 2021-22 में इंडिया से 16.8 बिलियन डॉलर बाहर चला गया है। इसके बारे में मैंने सुबह ब्लैक स्वान इवेंट के बारे में बात की थी, आज सुबह ही मैंने ब्लैक स्वान इवेंट से रिलेटेड आपको वीडियो बनाई है। तो आप देखो तो जो नेट पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट थे 2020-21 में वो इंडिया के अंदर आए थे 36.1 बिलियन डॉलर, तो वो पॉजिटिव था, लेकिन इंडिया से बाहर चले गए तो निगेटिव। तो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट 2021-22 में 16.8 बिलियन डॉलर इंडिया से बाहर चला गया है। इसीलिए यहाँ पे एक ब्लैक स्वान इवेंट को एस्टिमेट किया जा रहा है आने वाले समय में इंडिया में। अगर जनवरी से मार्च 2022 क्वार्टर की बात की जाए, मतलब 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के आखिरी क्वार्टर फोर की बात की जाए, तो जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 13.4 बिलियन डॉलर पे थी, और क्वार्टर थ्री की बात की जाए तो वो 22.2 बिलियन डॉलर पे थी। ठीक है भाई, और भी बहुत छोटे छोटे फिगर्स यहाँ पे आपको दे रखे हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप सारे फिगर्स को यहाँ पे याद करो, मतलब नहीं है कोई याद करने को, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि क्वार्टर बाई क्वार्टर डाटा है यहाँ पे। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए क्या बताया जा रहा है, जो मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट है वो मार्च क्वार्टर में चौवन पॉइंट पांच बिलियन डॉलर हो गई और पिछले क्वार्टर में साठ पॉइंट चार, मतलब पिछला क्वार्टर मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर वाला जो क्वार्टर थ्री था फाइनेंशियल ईयर 21-22 का, उसमें जो मर्चेंडाइज डेफिसिट थी वो 60.4 बिलियन डॉलर थी, और वही जनवरी फरवरी मार्च 2022 में कितनी हो गई, 54.5 बिलियन डॉलर। अब ये पर्टिकुलर स्टैटिस्टिक्स मेरे हिसाब से ज्यादा काम का है नहीं। फिर नेट एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग्स की बात की जाए तो 21-22 में हमने बाहर से बोरो किए 7.4 billion dollar. Net external commercial borrowings मतलब इंडिया ने जो बाहर से बोरो किया, बाहर वालों ने जो इंडिया से बोरो किया, तो हमने 7.4 बिलियन डॉलर इफेक्टिवली बोरो किए 21-22 में। ये 2020-21 में पॉइंट टू बिलियन डॉलर था। हाँ, एक अच्छी बात यह है कि 2021-22 में जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं वो 47.5 बिलियन डॉलर्स बढ़े हैं, एक्रेशन मतलब बढ़े हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है बेसिकली आप यहाँ पे दोस्तों कह सकते हो। प्राइवेट ट्रांसफर रिसिप्ट्स जिसमें मेनली रेमिटेंसेज होते हैं जो कि इंडियंस बाहर काम कर रहे हैं इंडिया के अंदर भेजते हैं, वो 23.7 बिलियन डॉलर पे पहुँच गए हैं। पिछले कंपैरिजन में 13.4% बढ़े हैं लास्ट क्वार्टर के लिए। तो ये कुछ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन थी, बहुत डिटेल और डीप में मैं यहाँ पे नहीं जाऊँगा आपके लिए। ओके, ये बस फिगर याद रखना कि जो करंट अकाउंट डेफिसिट है फाइनेंशियल ईयर 2021-22 की वो 1.2% पे पहुँच चुकी है, ठीक है ना। और पिछले साल 2020-21 में कितनी थी, 0.9% सरप्लस में थी। इस बार डेफिसिट हो गई 1.2%। क्यों हो गई है? क्योंकि 2020-21 में जो हमारा ट्रेड डेफिसिट था वो था 102.2 बिलियन डॉलर, 102.2 बिलियन डॉलर, और 21-22 में कितना है, 189.5 बिलियन डॉलर, जिसमें बदले इंडियन इकोनॉमी में न्यूज काम आएगी। फिर जो कैश ट्रैप पाकिस्तान इसने आईएमएफ के साथ एक डील की है 6 बिलियन डॉलर की, 6 बिलियन डॉलर का जो असिस्टेंस पैकेज था इसको आप कह लो जुलाई 2019 में प्रॉमिस किया गया था, लेकिन 6 बिलियन डॉलर में केवल आधा ही पैसा आया। फिर पाकिस्तान की फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ गई, इमरान खान की बनी नहीं वेस्टर्न कंट्रीज के साथ, ये जो आप कहते हो एड थी ये एड बंद कर दी गई। अब इस एड को फिर से शुरू किया जा रहा है जिससे पाकिस्तान को इमीडिएट बेसिस पे 1 बिलियन डॉलर मिल जाएगा आईएमएफ से।
यहाँ पे पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारी कंडीशंस लगाई गई हैं। पाकिस्तान से बोला गया है कि आप टैक्सेस के थ्रू 43,600 करोड़ रुपीस और इकट्ठा करिए। ये रुपीस पाकिस्तानी रुपी की बात हो रही है। पेट्रोलियम के ऊपर पचास रुपए प्रति लीटर तक का टैक्स लगाइए। ओवरऑल पाकिस्तान के स्टेट बैंक को यहाँ पे बहुत से टारगेट्स दिए गए। समझ गए? नो डाउट आईएमएफ की तरफ से एक बिलियन डॉलर यहाँ पे पाकिस्तान के लिए रिलीज किया जाएगा, लेकिन ऑब्वियस सी बात है पाकिस्तान को उधार दिया जा रहा है तो पाकिस्तान से इकोनॉमी के रिस्पेक्ट में कुछ कंसेशंस भी एक्सेप्ट किए जाएंगे। तो पाकिस्तान से बोला है कि आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर एक डेवलपमेंटल लेवी लगाइए जो कि पांच रुपए प्रति मंथ से आगे आने वाले समय में पचास रुपए प्रति मंथ तक जाएगी। फिर भाई मतलब बेसिकली पांच रुपए प्रति लीटर पाकिस्तानी रुपीस पेट्रोल के ऊपर टैक्स लगाया जाएगा शुरुआती मंथ में, फिर धीरे धीरे करके इसको पांच पांच रुपए बढ़ाया जाएगा। मतलब इस महीने में अगर पांच रुपए प्रति लीटर है आपका डेवलपमेंटल लेवी पेट्रोल के ऊपर, तो अगले महीने दस हो जाएगी, फिर उसके अगले महीने पंद्रह, फिर उसके अगले महीने बीस, मैक्सिमम पचास रुपए प्रति लीटर पाकिस्तानी रुपीस पेट्रोलियम के ऊपर लेवी लगनी चाहिए, ताकि ओवरऑल पेट्रोलियम में जो एक्सेड अमाउंट ऑफ इंसेंटिव्स वगैरह दे रखे हैं, टैक्स ब्रेक वगैरह दे रखे हैं, उनको न्यूट्रलाइज किया जा सके। फिर वो फर्म्स जो पंद्रह करोड़ से ज्यादा कमा रही है उनके ऊपर एक परसेंट पॉवर्टी टैक्स, जो बीस करोड़ से ज्यादा कमा रही है उनके ऊपर दो परसेंट पॉवर्टी टैक्स, जो पच्चीस करोड़ से ज्यादा कमा रही है उनके ऊपर तीन परसेंट पॉवर्टी टैक्स, जो तीस करोड़ से ज्यादा कमा रही है उनके ऊपर चार परसेंट पॉवर्टी टैक्स, इस प्रकार के पॉवर्टी टैक्स लगाने की बात की जा रही है। शहबाज शरीफ से बोला कि अपने टैक्स कलेक्शन टारगेट को बढ़ाओ, कम से कम बयालीस हजार दो सौ करोड़ का टैक्स कलेक्शन यहाँ पे करो। और जो एडिशनल सैलरीज और पेंशन इमरान खान की सरकार ने प्रॉमिस की थी वो शहबाज शरीफ की सरकार अब नहीं देगी, ये आईएमएफ ने रिटर्न से लिया है पाकिस्तान से। तो अब इमरान खान पीछे पड़ जाएंगे शहबाज शरीफ की सरकार के कि तुम वेस्टर्न कंट्रीज के सामने जाके झुक गए। पाकिस्तान ने अपने सामने टारगेट रखा है कि वो पंद्रह हजार दो सौ करोड़ पाकिस्तानी रुपी का प्राइमरी बजट सरप्लस लेके आएंगे, केवल इंटरेस्ट पेमेंट अलग से उधार से दी जाएगी, बाकी सब खर्चा अपने एक्सपेंडिचर के थ्रू ही किया, मतलब अपने कह लो रिसिप्ट के थ्रू ही किया जाएगा जो टैक्स रिसिप्ट आती है। तो बेसिकली ये सारी की सारी आईएमएफ के द्वारा कंडीशनैलिटीज प्लेस की गई है पाकिस्तान की सरकार के ऊपर, पाकिस्तान की बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए। हालांकि पॉलिटिकली डिफीटिंग होगी ये कंडीशंस, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर चीजों के दाम बहुत बढ़ने वाले हैं और इमरान खान सरकार, रूलिंग सरकार के ऊपर सर चढ़ के घूम रहे हैं। जीएस पेपर टू में ही न्यूज आपको काम आएगी। फिर फाइनली एक न्यूज यहाँ पे ये है भाई, ऑस्ट्रेलिया के जो prime minister, deputy prime minister और minister of defence Richard Marles, ये इंडिया के अंदर आए हैं और इंडिया के रिस्पेक्ट में उन्होंने कुछ बातें कही हैं। मैं ये वीडियो यहीं खत्म कर रहा हूँ, आप इस आर्टिकल को पढ़ लो, मैं आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा। ज्यादा कुछ इसमें बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी लिखा नहीं जो मैं आपको अलग से बताऊं। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर शेयर करें। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना, पढ़ते।